भाई आज से कुछ टाइम पहले अगर कोई 5G phone budget में लेना चाहता था तो भाई उसको अपने फोन के अंदर काफी ज्यादा कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़ते थे। लेकिन अब ऐसा जमाना आ गया कि इवन 10-12 हजार की रेंज में भी बहुत बढ़िया बढ़िया 5G phone आते हैं। लेकिन उसमें भी कुछ फोन है भाई जो बहुत तगड़े प्रोसेसर के साथ में आते हैं, लेकिन उनमें डिफरेंसेस भी काफी सारे हैं, मतलब बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होती है। उनमें से दो फोन आज मेरे पास हैं एंड बहुत ज्यादा आप लोगों की डिमांड आई है आफ्टर this phone launch कि भाई ये दोनों फोन का कंपेरिजन करके बताओ भाई दोनों में कौन सा फोन ज्यादा बेटर है एंड अगर बजट में कोई 5G phone लेना है तो इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is the comparison between Realme Narzo 60X versus this uh, Samsung Galaxy F15. So let's begin. तो Guys सबसे पहले बात करेंगे pricing, storage, variant and colours वगैरह के बारे में। तो ये जो samsung का F15 है इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज मिलता है और रैम जो है वो छह जीबी वाला ऑप्शन है एंड चार जीबी वाला ऑप्शन है। जो छह जीबी रैम है वो आफ्टर ऑफर आपको 13,499 में मिलता है, लेकिन जो चार जीबी रैम वाला ऑप्शन है वो आपको आफ्टर डिस्काउंट 11,999 में मिलता है। एंड इसमें तीन कलर आते हैं, ash black, groovy violet and jazzy green. ये जो फिलहाल मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ ये इसका ग्रूवी वॉयलेट कलर है भाई। बाकी बात करूं Narzo 60X की तो भाई इसके अंदर भी वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज आता है बेस वेरिएंट एंड चार जीबी रैम एंड छह जीबी रैम का ऑप्शन आता है। जो चार जीबी रैम वाला वेरिएंट है वो 10,999 का है एंड जो छह जीबी रैम वाला वेरिएंट है वो 11,999 का है। इसमें दो कलर आते हैं, ये स्टेलार ग्रीन है और एक नेबुला पर्पल आता है। ये दो कलर बेसिकली आपको देखने को मिल जाता है। तो देखो बात करूं अगर बिल्ड क्वालिटी की तो दोनों फोन जो है वो प्लास्टिक बिल्ड के साथ में आता है, फ्रेम प्लास्टिक है एंड पीछे भी इसमें पॉलीकार्बोनेट मटेरियल देखने को मिल जाता है, लेकिन क्वालिटी काफी अच्छी है। लेकिन यहाँ पर हल्के फुल्के आपको फिंगरप्रिंट के मार्क देखने को मिल जाएंगे। अगर इस फोन की बात करूं तो ये भी पूरा प्लास्टिक फ्रेम के साथ में आता है और इसका भी जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफी अच्छी है। अगर मैं ट्विस्ट करके यहाँ पर देखूं तो इसकी बिल्ड क्वालिटी भी सही है, थोड़ा आवाज आ रहा है यहाँ पर। एंड samsung को भी अगर मैं ट्विस्ट करता हूँ तो इसकी क्वालिटी काफी जबरदस्त है एंड ये थोड़ा ज्यादा मजबूत फील होता है, ज्यादा डेंस फील होता है। हालांकि जो ये फोन है ये 9.3 मिलीमीटर के थिकनेस के साथ में आता है, वेरएज ये फोन 7.9 मिलीमीटर के थिकनेस के साथ में आता है एंड सिर्फ 190 ग्राम का इसका वेट है। बट ये जो है 217 ग्राम का है, लेकिन वो जो वेट है वो बैटरी में ऐड होता है, इसके अंदर छह हजार एम एच बैटरी, उसके बारे में भी बात करेंगे। बट ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी दोनों की काफी मजबूत है, इन हैंड फील भी दोनों की काफी अच्छी है। हालांकि मेरे को ऐसा लगता है ना कि ये जो थोड़ा सा साइड से कर्व है ना, तो अगर आप बिना कवर के ज्यादा फोन यूज करते हो ना तो आपको थोड़ा सा ज्यादा कंफर्टेबल ये वाला फोन फील आएगा और थोड़ा सा ज्यादा कॉम्पैक्ट भी फील आएगा। ये थोड़ा सा ज्यादा शार्प है ना तो आपको हल्का सा चुभता है हाथ में, लेकिन इतना कोई मेजर डील नहीं है, दोनों भी अच्छे हैं बेसिकली बिल्ड क्वालिटी एंड जो इन हैंड फील है। बाकी पीछे से लुक्स की बात करूं तो भाई ये जो samsung वाला है ये क्लासिक samsung का डिजाइन लेके आता है and it looks like a flagship phone from the Samsung. Whereas ये जो रियलमी ये बहुत ही ज्यादा भड़कीले कलर्स और भड़कीले पैटर्न्स के साथ में यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो ये आपका पर्सनल प्रेफरेंस है, आपको कौन से टाइप का लुक पसंद आता है। किसी किसी को भाई ये बहुत ही बढ़िया क्लासी लुक पसंद आएगा, किसी किसी को भाई ये बहुत ही ज्यादा भड़कीला लुक पसंद आएगा। ये आप लोग का पर्सनल चॉइस है क्योंकि लुक्स आर सब्जेक्टिव भाई, उस पर मैं ज्यादा कमेंट नहीं कर सकता। बाकी जैसे फ्रंट साइड में बढ़ते हैं तो भाई यहाँ पर बहुत बड़ा डिफरेंस है। मतलब ये जो फोन है इसके अंदर आपको 6.6 इंच की एक प्रॉपर 1080p स्क्रीन देखने को मिलती है, बहुत ही बढ़िया क्वालिटी की, और ये एक 120 हर्ट्ज की डिस्प्ले है, बहुत ही मस्त है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आपको ये एक 6.6 इंच की स्क्रीन देखने को मिलती है, ये भी 1080p है लेकिन ये 90 हर्ट्ज है। बट सबसे बड़ी चीज और सबसे इंपॉर्टेंट चीज भाई, ये जो samsung की डिस्प्ले है ये एक सुपर AMOLED डिस्प्ले है, वेयरएज ये एक आईपीएस एलसीडी डिस्प्ले के साथ में आता है। तो ये एक बहुत बड़ा डिफरेंस है एंड मोस्टली सारे लोगों को सुपर AMOLED के कलर्स बहुत ज्यादा पसंद आते हैं। एंड यहाँ पर भी ये चीज सेम मैं बोलूंगा भाई, इसके जो सुपर AMOLED के कलर्स है वो माइंड ब्लोइंग है। इवन जो इसका ब्राइटनेस है वो काफी ज्यादा अच्छा है, ऑलमोस्ट 800 निट्स तक के जाता है। वेयरएज ये जो फोन है इसमें 680 निट्स की ब्राइटनेस है। ओवरऑल अगर धूप में भी बात करूं तो आपको क्लियरली भाई ज्यादा ब्राइट ये AMOLED वाला फील देगा एंड ज्यादा ब्राइट ऑफकोर्स होता ही है यूजुअली AMOLED डिस्प्लेज, और ये सुपर AMOLED है बाय the way. हालांकि मैं एक चीज बोलूंगा, जो रियलमी है इसके अंदर आपको ये पंच होल कैमरा देखने को मिल जाता है कंपेयर टू यहाँ पर ये ड्रॉप नॉच, तो ये एक फर्क है। उसके अलावा डिस्प्ले की जहां बात आती है तो सुपर AMOLED स्क्रीन भाई यहाँ पर कोई भी डाउट नहीं है, कोई भी कंटेंट देखो कुछ भी देखो आपको डिस्प्ले में बहुत ज्यादा प्यार इस फोन से होएगा। देखो बात करूं अगर स्पीकर्स की तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर सैंपल सुनाना चाहूंगा। ये samsung का है, तो अगर आपने माइक के अंदर से भी समझने की कोशिश करी होगी तो क्लियरली भाई जो samsung का स्पीकर है वो ज्यादा बेटर क्वालिटी प्रोड्यूस कर रहा है। इवन तो दोनों के अंदर सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर आते हैं, लेकिन samsung की जो आवाज की क्वालिटी है एंड जो लाउडनेस है वो ज्यादा है। यहाँ पर बात करूं अब परफॉर्मेंस की तो दोनों फोन के अंदर हमको डायमेंसिटी का 6100 चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि एक काफी बढ़िया प्रोसेसर है भाई। मेरे को तो भाई ये प्रोसेसर बहुत ही बढ़िया लगता है, छह नैनोमीटर पे बना हुआ प्रोसेसर है, बहुत कम बैटरी चूसता है तो मेरे को बड़ा मजा आता है। मैंने बेंचमार्क वगैरह करके देखा तो जैसे आप स्क्रीन पे दिख रहे हो तो दोनों के एन टू टू स्कोर्स निकल के आते हैं।
देखो रियलमी में छः जी बी रैम है एंड samsung में चार जी बी रैम है, इसकी वजह से स्कोर में बड़ा डिफरेंस है। बट एक्चुअली में अगर सेम रैम लोगे तो सेम स्कोर आते हैं अप्रॉक्सीमेटली चार लाख दस हज़ार के आसपास।
अब ऑफकोर्स भाई जो ये डायमेंसिटी 6100 प्लस है ये एक डिसेंट चिपसेट है एंड आपको डेली लाइफ में अच्छी डिसेंट परफॉर्मेंस इसके अंदर देखने को मिल जाती है। बट हाँ, जो इसका 120 हर्ट्ज का स्मूथनेस है वो कहीं कहीं आपको फील होता है रियलमी के अंदर, लेकिन ओवरऑल जो परफॉर्मेंस है वो काफी बढ़िया है। ऐप ओपनिंग डेली का जो आपका काम होता है उसमें ज्यादा आपको शिकायत देखने को नहीं मिलेगी। और इवन गेमिंग की बात करूँ तो दोनों भी डिसेंट अमाउंट ऑफ गेमिंग संभाल लेते हैं। आप जो बेसिक गेमिंग करना चाहते हो तो भाई ये दोनों से आप लोग आराम से कर सकते हो, ज्यादा आपको परेशानी नहीं आने वाली, ठीक है। परफॉर्मेंस के बाद बात करूँ सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की तो भाई ये जो फोन है samsung का, इसके अंदर हमको वन यूआई देखने को मिल जाता है, वेरएज इसके अंदर आपको रियलमी यूआई देखने को मिल जाता है और ये एंड्रॉइड 13 के ऊपर आता है। इतना ही नहीं, ये जो Samsung Galaxy F15 है इसको 4 generation of Android updates and 5 साल के सिक्योरिटी अपडेट्स का सपोर्ट मिलने वाला है। इनक्रेडिबल चीज लगती है सुन के ही। वेरएज इसकी बात करूं तो भाई इसकी क्या ही बात करूं, अभी तक के इसके अंदर एंड्रॉइड 14 नहीं आया, 14 कब आएगा 15 कब आएगा कोई आइडिया नहीं है भाई का। लेकिन जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वहां पर मैं डेफिनेटली बोलूंगा कि भाई samsung का जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है वो फार सुपीरियर है फ्रॉम एनी यूआई। आपने अगर यूज करा होगा तो आपको मालूम ही होगा जो samsung की ऑप्टिमाइजेशन होती है वो काफी अच्छी होती है, काफी बढ़िया चलता है। ओवरऑल जो एक्सपीरियंस है samsung का वो काफी अच्छा होता है और काफी बग फ्री होता है और बहुत सारे अमेजिंग अमेजिंग सॉफ्टवेयर फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं samsung के इस फोन के अंदर। जैसे samsung का वॉइस फोकस देखने को मिल जाता है जो मेरे को काफी ज्यादा बढ़िया लगता है भाई। एंड uh, उसके बाद में samsung का वॉलेट भी इसके अंदर देखने को मिल जाता है, जो चीज मुझे पर्सनली काफी ज्यादा पसंद आती है। वेरेबल है और भी बहुत सारे छोटे छोटे इसके अंदर चीजें आपको देखने को मिल जाती है जो मुझे पर्सनली काफी ज्यादा अच्छी लगती है। पर जो रियलमी यूआई है ये भी काफी बढ़िया है, लेकिन इसके अंदर भी आप जैसे देख रहे हो इसके अंदर बगी इन्वायरमेंट थोड़ा ज्यादा होता है, मतलब चलता है तो बहुत अच्छा चलता है, नहीं चलता तो भाई बहुत बग्स आते हैं, तो ये छोटे मोटे इश्यूज है, बट ठीक है, बुरा नहीं है सॉफ्टवेयर। तो जो ब्लोटवेयर वगैरह आते हैं वो तो दोनों फोन के अंदर आप लोग इजीली रिमूव कर सकते हो, तो वो मेन मसला नहीं है। लेकिन ओवरऑल इसका सॉफ्टवेयर भी ठीक ठाक है, बट भाई Samsung has incredible power in the software department, तो उसमें कोई भी डाउट नहीं है भाई। अब अगर बात करें कैमरास की, तो samsung के अंदर हमको तीन कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है, वेयरएज रियलमी में दो कैमरे का सेटअप है। samsung का मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल है, उसके बाद पांच मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड भी है एंड दो मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर देखने को मिल जाता है। वेयरएज जो रियलमी है इसके अंदर आपको पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा तो मिल जाता है, लेकिन दो मेगापिक्सल का मैक्रो मिलता है, अल्ट्रा वाइड वगैरह नहीं मिलता है। वेयरएज फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करूं तो रियलमी का फ्रंट कैमरा सिर्फ आठ मेगापिक्सल का है, वेयरएज samsung में आपको तेरह मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा मिलता है। Let's see the samples guys.
तो ये डे लाइट में दोनों के मेन कैमरा की फोटोज है and they are performing pretty well, काफ़ी बढ़िया रिजल्ट है दोनों का भी एंड इवन डिटेल्स भी काफ़ी बढ़िया है दोनों भी फ़ोन के मेन कैमरा के। लेकिन कुछ कुछ सिनारियो में डायनेमिक रेंज samsung की हल्की सी बेटर है। पोर्ट्रेट की तरफ मूव करूँ तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छी फोटोज है, लेकिन जूम करने के बाद बहुत ज़्यादा ओवर शार्प दिखती है रियलमी की फोटो। बट भाई samsung के पास अल्ट्रा वाइड का एडवांटेज है एंड देखो कितना ज़्यादा वाइड है कंपेयर टू रियलमी। अच्छा इतना ही नहीं, samsung का मैक्रो कैमरा भी ठीक ठाक सी फोटो ले लेता है, रियलमी के अंदर तो मैक्रो कैमरा ही नहीं। बाकी सेल्फीज की बात करूँ तो यहाँ पर क्लियरली भाई samsung ने काफी अच्छे से कलर्स मैनेज किया है। इसका कलर जो है थोड़ा सा ओवर एक्सपोज्ड लग रहा है मुझे और स्किन भी थोड़ी सी पीलीपन अजीब सा आ रहा है। जो samsung की स्किन टोन है वो काफी ज्यादा बढ़िया है। एंड जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो भाई भाई डायनेमिक रेंज भी बहुत ही ज्यादा वियर्डली उठा है, ऊपर नीचे है। इवन फ्रंट पोर्ट्रेट फोटोग्राफी में जो रियलमी है उसने ओवर शार्प करने की कोशिश की है। samsung के कलर्स नेचुरल है, बट ओवरऑल दोनों की फोटोज काफी ठीक ठाक है, ऐसा कुछ प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। बाकी ये वीडियोस भी देख लो गाइस।
Guys देखो ये जो वीडियो है ये टेन एटी पी में बन रही है दोनों भी फ़ोन के कैमरे से, मेन कैमरे से बेसिकली। कुछ इस तरह की वीडियो क्वालिटी दोनों भी फ़ोन से बन जाती है भाई। अगर मैं फटाफट चल के दिखा दूँ तो आपको स्टेबलाइजेशन का आइडिया लगेगा कि भाई कैसी स्टेबलाइजेशन है एंड जो वीडियो की क्वालिटी है वो कौन से फ़ोन में ज़्यादा बेटर निकल के आ रही है। और फ्रंट फेसिंग कैमरे से भी हम यहाँ पर टेन एटी पी में वीडियो बना सकते हैं एंड जो टेन एटी पी की फ्रंट फेसिंग कैमरे की वीडियो है वो कुछ इस तरह की है। अभी मैं यहाँ पर चल रहा हूँ तो आपको स्टेबलाइजेशन प्लस मतलब बेसिकली ऑडियो भी इन्हीं फ़ोन से आ रही है। अच्छा, हम टेन एटी पी में अल्ट्रा वाइड से भी शूट कर पाते हैं samsung के अंदर, जो इसमें सिर्फ वन एक्स मेन कैमरे से होता है। तो अल्ट्रा वाइड होने का ये एडवांटेज है कितना आप जूम आउट करके शूट कर सकते हो, तो ये एक बेनिफिट है भाई।
सो ओवरऑल कैमरास की बात करूँ तो because of extra cameras on back and higher megapixel on front, Samsung का कैमरा जो है वो ज़्यादा बेटर निकल के आता है even in the processing department, जैसे आपने देख लिया भाई फोटोज के मामले में। सो ये थे कैमरास गाइस।
अब बात करें बैटरी लाइफ की तो भाई देखो यहाँ पर samsung के अंदर फिजिकली बड़ी बैटरी है भाई, छह हजार एम एच बैटरी है, दोनों का जो प्रोसेसर है वो भी सेम है एंड samsung की ऑप्टिमाइजेशन भी बढ़िया होती है। तो आपको इतना तो उम्मीद करके चलो कि samsung के अंदर आपको आराम से दो दिन की बैटरी लाइफ मिलेगी। इसके अंदर आप अगर नॉर्मल यूजर हो तो आप डेढ़ दिन की बैटरी लाइफ निकाल सकते हो, लेकिन अगर आप थोड़े से हैवी यूज करते हो ना तो आपको एक दिन की बैटरी लाइफ इसके अंदर भी मिल जाएगी। इसकी बैटरी लाइफ तो भाई बहुत ही ज्यादा क्रेजी चलने वाली है। तो ये चीज मेरे को बहुत ही बढ़िया लगा। लाइक बैटरी में आपको बहुत अच्छी बैटरी वाला फोन चाहिए ना तो डेफिनेटली ये फोन ज्यादा उधर पे सेंस बनाता है, बहुत ही तगड़ी बैटरी लाइफ देता है और ये भी बहुत बढ़िया है। चार्जिंग की बात करूं तो इसमें 25 वॉट की चार्जिंग का सपोर्ट है एंड इस फोन के अंदर आपको 33 वॉट का चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। बट यहाँ पर है ना गाइज, आपको बॉक्स के अंदर चार्जर भी मिल जाता है, तो ये इस फोन के लिए एक काफी अच्छा एडवांटेज निकल के आता है। अच्छा, दोनों फोन का नेटवर्क वगैरह मैंने काफी अच्छे से टेस्ट करे, दोनों के अंदर 5G वगैरह बहुत अच्छे से चलता है, V L T, V O WiFi सब कुछ बहुत बढ़िया तरीके से चलता है, तो कोई उसमें दिक्कत नहीं है। ईयरपीस का साउंड भी अच्छा है, माइक का पिकअप वगैरह भी सारी चीजें बहुत बढ़िया से हो जाती है, तो उसमें दिक्कत नहीं है। हालांकि जो ये फोन है इसका जो वॉइस फोकस फीचर है वो बहुत ही बढ़िया काम करता है एंड जिसकी वजह से होता यह है कि बैकग्राउंड की नॉइज वगैरह बहुत ही इजीली निकाल देता है। मैं आपको एक छोटा सा सैंपल सुनाता हूँ।
तो गाइस अभी देखो वॉइस फोकस का मैं सैंपल दिखाता हूँ। यहाँ पे मेरे पास ट्रैफिक की नॉइस है, मैं बजाता हूँ देखो। सो ये बैकग्राउंड में ट्रैफिक की नॉइस रखते हैं हम और अब कॉल करते हैं मेरे दूसरे नंबर पे ही, ताकि मैं आपको एक इसका जो जादू है वो दिखा पाऊँ वॉइस फोकस का। तो मैंने सामने वाले फोन पे फोन उठा के उधर कॉल रिकॉर्डिंग चालू करी ताकि पूरा नेटवर्क का जो डिस्टर्बेंस होता सारी चीजें समझ में आए आपको कि रियलिस्टिकली सामने वाले को कैसी आवाज जाती है। तो अब मैं एक काम करता हूँ, उस वॉइस पे शिफ्ट करता हूँ।
सो गाइस अब इसकी आवाज सुनो। सो हेलो हेलो 1 2 3 4। अब जो आप लोग आवाज सुन रहे हो ये इस माइक से जा रही है। मैं यहाँ पे देखो ट्रैफिक नॉइस ऑन कर देता हूँ। तो गाइस देखो, अब जब स्टैंडर्ड मोड में अगर आप ट्रैफिक में बात कर रहे हो तो सामने वाले को जिससे आप बात करोगे उसको कुछ इस तरह की आवाज सुनाई देगी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखो ये कॉल चालू है, ये मैं ऊपर गया यहाँ से तो स्टैंडर्ड से मैंने वॉइस फोकस पे सेट किया, तो नाउ अब देखो इतना ज्यादा फर्क। अब बैकग्राउंड की आवाज यहाँ पे बिल्कुल नहीं आ रही होगी और मेरी आवाज आपको क्लियरली सुनाई दे रही होगी। वॉइस फोकस का जो एक्चुअल एडवांटेज है वो ट्रैफिक में कुछ इस तरह से
मिलता है, तो ट्रैफिक में आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आवाज जहाँ पे बहुत ज्यादा है, शादी है, शोरगुल होता है,
तो कुछ इस तरह की आवाज जाती है। भाई मेड फॉर इंडिया फीचर है और इतने तगड़े तरीके से काम करता है, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा।
तो ये एक इस फोन का बहुत बड़ा एडवांटेज है कॉलिंग के टाइम पे। दूसरी चीज भाई इनके पास इनका खुद का डायलर आता है जो मुझे पर्सनली बहुत पसंद है। इसके अंदर अपने नेटिवली कॉल रिकॉर्ड कर सकते हो और बहुत सारी चीजें कर सकते हो, तो ये चीज मेरे को बहुत ही बढ़िया लगा। बाकी सिक्योरिटी की बात करूँ तो दोनों के अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर आ जाते हैं एंड जैसे आप देख रहे हो दोनों की स्पीड काफी डिसेंट है, आपको ज्यादा परेशानी देखने को नहीं मिलती यहाँ पर, जैसे आप यहाँ पर देख ही पा रहे हो भाई। तो ओवरऑल अगर मैं अपना कंक्लूजन बताऊं तो प्राइस में सिर्फ एक हजार रुपए का डिफरेंस है और एक हजार रुपए में आपको इस samsung के फोन में AMOLED डिस्प्ले मिल रही है, ठीक है, बहुत बड़ी चीज होती है मेरे हिसाब से तो। प्लस बड़ी बैटरी मिल रही है, अच्छा कॉलिंग एक्सपीरियंस मिल रहा है, अमेजिंग सॉफ्टवेयर ऑलरेडी जो सपोर्ट है वो मिल ही रहा है, प्लस प्लस फ्यूचर में 5 साल का सॉफ्टवेयर सपोर्ट का प्रॉमिस भी देखने को मिल जा रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात भाई, इंडिया में samsung का जो ब्रांड वैल्यू है, samsung के ऊपर जो ट्रस्ट है वो बहुत ज्यादा है, तो वो चीज भी आपको एक ब्रांड वैल्यू भी दे जाता है ये वाला फोन। तो इस चीज की वजह से मेरे हिसाब से भाई इस कंपैरिजन का तो क्लियर विनर हमारा samsung का Galaxy F15
है। बाकी आप लोग बताओ भाई, आप लोग इन दोनों में से कौन सा फोन पिक करोगे। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much for watching this video guys, bye bye.